पार्ती रेसलर विनेश फोगाट पेरिस ओलम्पिक की स्पर्दा से बाहर होने पर एक वक्तव्य देना चाहता। पार्ती रेसलर विनेश फोगाट को तै केटेगरी में ज्यादा वजन 100 ग्राम होने की वज़ा से पेरिस ओलम्पिक से बाहर होना पड़ा है। विनेश 50 केजी की केटेगरी में खेल रही थी इस परदा के लिए विनेश का वजन 50 किलोग्राम होना अनिवारे था UWW के नीमो और विनेमो के अनुसार सभी प्रतियोगिताओं के लिए सब्बंदिच स्रेणी के लिए प्रतियक सुबह वजन माप का आयूजन किया जाता है अनुछेद अग्यार के अनुसार यदि कोई एथलिट वजन माप प्रत्थम अत्वा दियुती में भाग नहीं लेता है अत्वा असफल हो जाता है तो उसे प्रतियोगिता से बहार कर दिया जाता है और बीना किसी रेंग के अंतिमस्थान पर रखा जाता है 7 अगस्ट 2024 को 50 किलोगराम महिला कुस्ती के लिए वजन का निद्धारण 7 बज़ के 15 मिट और 7 बज़ के 30 मिट पेरिस समय के अनुसार रेपोचेज और फाइनल में भाग लेने वाले पहलवानों के लिए किया गया था विनेश का वजन 50 किलो 100 ग्राम पाया गया इसलिए वेस पर्दा के लिए अयोग्य घोशित की गई इस मामले को लेकर भार्ती ओलंपिक संग ने आंतराश्टी कुस्ती संग से कड़ा विरोध भी दर्ज किया है नेशनल पार्तिया ओलंपिक संग की अध्यक्षा पीटी उशा भी अभी पेरिस में है प्रदान मंत्री जीने स्वयम उसके साथ बातचित करके उचित कार्यवाही करने के लिए उचित एक्षन लेने के लिए भी उसको कहा गया था विनेश मंगलवार 6 अगस्ट को तीन मुकाबले जित कर 50 केजी रेस्लिंग ओलंपिक में फाइनल में पहुंचने वाली पहली भारती महिला रेस्टर बनी था सेमी फाइनल में उन्होंने क्यूबा की पहलवाल गुजमान लोपेजी को क्वार्टर फाइनल में उक्रेन की ओक्साना लिवाच और प्री क्वार्टर फाइनल में वर्ल्ड चेंपियन जापान की यूई सुसाकी को 3-2 से मात दी थी उन्हें बुद्वार 7 अगस्ट की रात करिब 10 बजे गोल्ड मेडल के अमेरिकी रैसलर सारा एन हिल्डर ब्रांट से मुकाबला करना था जहां तक उनकी तैयारी है तुँ सहायता का प्रश्ण है पारत सरकाने विनेश फोगाद की उनकी आवशक्ता के अनुसार हर संबो सहायता प्रदान की है उनके लिए पार्सनल स्काप भी नियुक्त किये गए है जो अपने क्षेतर के विशरशक्य है उनके साथ हंगरी के व व्यक्तिकत सहायक स्टाप जैसे विभीन स्पारिंग पार्टनर्स स्टेंथ और कंडिशनिंग विशोषग्या के लिए वित्ती सहायता प्रदान की गई जिसका वीवरन इस प्रकार है। उनको पेरिस ओलंपिक चक्र के लिए कूल 70,45,775 की वित्ती सहायता दी गई है जिसका वीवरन इस प्रकार है। स्पेन के ग्रेट पिक्स में भाग लेने के लिए वित्ती सहायता साथी 3 जुलाई से 13 जुलाई 2024, दस दिन तक मेड्रीट स्पेन के आंतराश्टी प्रशिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त वित्ती सहायता, इसके अलावा फ्रांस के बुलाउन सुमेर में पूर्व ओलंपिक प्रशिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त सहायता की है। 2024 आंतराश्टी कुस्ति संग 2nd Ranking Series में 6 जुन से 9 जुन 2024, चार दिन तक बुड़ा पेश्ट हंगरी में भाग लेने के लिए और 10 जुन से 21 जुन 2024 तक टाटा ओलंपिक सेंटर हंगरी में आंतराश्टी प्रशिक्षन शिवीर के लिए अतिरिक्त सहायता के लिए वित्ती सहायता की है। स्टेंथ और एर कंडिशन कोच मिस्टर वाई ने पैट्रिक लॉंबार्ड के लिए टाटा ओलंपिक सेंटर हंगरी में 10 जुन से 21 जुन 2024 तक आंतराश्टी प्रशिक्षन शिवीर में भाग लेने के लिए भी वित्ती सहायता की है। 13 जुलाई 2023 से 16 जुलाई 2023 चार दिन तक बुड़ापेश्ट अंगरी में 4 रेंकिंग सीरीज में भाग लेना और 10 से 16 जुलाई 2023 सोलो दिन तक बुड़ापेश्च अंगरी में प्रशिक्षन शिवीर हेतू इसको वित्ती सहायता की है। वेमेकेन बुलगेरिया में 10 ग्यारा 2022 से 3 बारा 2022 तक प्रशिक्षन के लिए वित्ती सहायता दी है। उनके रहाय प्रकिरिया के लिए आवर्शक उप्तर खरीदने के लिए भी वित्ती सहायता की गई है। दो हजार बीस टोक्तो ओलम्पिक चक्र में एक करोड त्यरह लाग अठानवे हजार दोसो चौविश रुप्य का आर्थिक सहयोग उसको किया गया था। दोसो चौविश पेरिस ओलम्पिक चक्र में भी टार्गेट ओलम्पिक पॉडियम स्कीम में तेपर लाग 35,746 और वार्शी टैनिंग अवन्स परदा केलेंडर में 17,10,000 पूर मिला के 17,45,75 रुपया हमारे खेलाडी को आर्थिक सहायता करके उसको सक्षम करा गया।